राष्ट सरप्रथम की बात लली सुमन के साथ कार्जग्रम में आप सभी राष्ट वासियों का हर्दू प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने बुनियादी धाचा और निवेश पर बजट के बाद के वेबिनार को संबोधित किया उन्होंने कहा कि इस वर्ष का बजट आधारभूत संरचना के विकास को नई गती देने वाला है प्यमोदी ने कहा कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर निर्मान को देश के अर्थ विवस्था का प्रेरक शक्ती मानते हैं इसी रास्ते पर चलते हुए भारत 2047 तक विक्सित होने की लक्ष को प्राप्त करेगा मुझे खुशी है कि आज इंफ्रास्ट्रक्चर पर हो रहे इस वेबिनार में सैक्डो स्टेकोल्डर जुड़े हैं मैं सबका स्वागत करता हूँ इस वर्ष का बजेट इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर की ग्रोथ को नई एनर्जी देने वाला है दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट्स और कई प्रतिष्टित मीडिया हाउसिस ने भारत के बजेट और उसके स्ट्रेजिक डिसिजन्स की भूरी भूरी पसंशा की है अब हमारा कैपेक्स स्वाल 2013-14 की तुलना में पाँज गुना अधिक हो गया है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्टर पाइप्लाइन के तहट सरकार आने वाले समय में 110 लाग करोड रुपिये इन्वेस्ट करने का लक्ष लेकर चल रही आज नेशनल हाइवे का एवरेज एन्यूल कंस्ट्रक्शन 2014 से पहले की तुलना में लगभग दो गुना हो चुका है अगर हम एरपोर्ट की तरफ देखें तो एरपोर्ट की संख्या भी 2014 की तुलना में 74 से बढ़ करके डेड़ सो के आस्पात पहुँच चुकी है साथियों हम इंफ्रसक्शन निर्मान को देश की एकोनामी का ड्राइविंग फोर्स मानते हैं इसी रास्ते पर चलते विए भारत 2047 तक विक्सिद भारत होने का लक्ष को प्राप्त करेगा अब हमें अपनी गती और बढ़ानी है अब हमें टॉप गियर में चलना है और इसमें पी एम गती शक्ती नेशनल मास्टर प्लान की बहुत बड़ी भूमिका है गति शक्ती नेशनल मास्टर प्लान भारत के इंफ्रसक्चर का भारत के मल्टी मोडल लोजिस्टिक्स का काया कल्प करने जा रहा है। और कम होने वाली है इसका भारत में बने सामान पर हमारे प्रोडक्स के कंपिटेंसी पर बहुत ही पॉजिटिव असर पढ़ना ही पढ़ना है लॉजिक्स्टिक सेक्टर के साथ साथ इस अफ लिविंग और इस अफ दूइंग बिजनेस में बहुत सुधार आएगा ऐसे मैं प प्राइवेट सेक्टर को इन प्रोडक्स में पार्टिसिपेट करने के लिए आमंत्रित करता हूँ शाथियों निश्चित तौर पर इसमें हमारे राज्यों की भी बहुत बड़ी भूमी का है राज्य सरकारों के पाफ इसके लिए फंड की कमी ना हो इस हेतों से 50 साल तक के इंट्रेस्ट फ्री लोन को एक वर्ष के लिए आगे बढ़ाया गया है इसमें भी पिछले वर्ष के बजेटरी एक्पेंडिचर की तुलना में 30 प्रतिशत की वृद्धी की गई है मकसद यही है कि राज्य भी क्वालिटी इंफ्रास्रेक्टर को प्रमोट करें साथियों जब किसी स्थान पर इंफ्रास्रेक्टर डेवलप होता है तो वो अपने साथ विकास भी लेकर आता है हमारा सोशल इंफ्रास्रेक्टर जितना मजबुत होगा उतने ही टेलेंटेड युवा स्किल्ड युवा काम करने के लिए आगे आजाये पाएंगे इसलिए ही स्किल ड अवशक है अलग-अलग सेक्टरस्ट में छोटे और बड़े उद्योगों में हमें स्कील्ड फोरकास्ट के बारे में भी एक मेकनिजम विक्सित करना होगा इससे देश के हुमन डिसोर्स पूल को भी बहुत फायदा होगा मैं सरकार के विबिन्न मंत्रालवा से भी कहूंग राश्टर पर्थम की बात लली सुमन के साथ कार्च करम में हम आप से आज यहीं विदा लेते हैं अनखावरों के लिए आप बने रहें राश्टर पर्थम बंदे मातरम जाग उठा है भारत